नमस्ते जेवीएन्स नमस्ते जेवीएन्स मैं jv'n kirandeep kaur B A B Ed B S C B Ed और जेड बी एस सी का सेशन लूँगी। holistic education का सेशन है और सेशन का नाम है six skills to build through the play. कौन कौन सी ऐसी सिक्स स्किल्स हैं जो आपकी बॉडी में इम्प्रूव होती हैं जब आप गेम्स करते हो तो, ठीक है। Following rules and directions, whether building, building a tower, playing a board and, uh, or a participating in organizing organized sports, children can learn a variety of skills through the play. Okay, तो इसमें क्या रहता है, below the six uh, adults can integrate into the which, uh, virtually any play activity. मतलब ये सारी जो एक्टिविटीज़ हैं सिक्स बच्चे डेफिनेटली जो सीखते हैं जब आप स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट करते हो तो, ठीक है। फॉलोइंग रूल्स एंड डायरेक्शंस, उनको क्या हैबिट हो जाती है नियमों और निर्देशों का पालन करने की। All games whether the basic games of the tag और और a complex board games were offer well invaluable opportunities for the learning and to understand and follow the rules and directions. Okay, क्योंकि सब गेम्स चाहे वो बोर्ड गेम्स हो, चाहे वो आउटडोर गेम्स हो, इंडोर हो, स्पोर्ट्स हो, जिम हो, किसी भी तरह की टीम गेम हो, सिंगल पर्सन गेम हो, उसमें सब में क्या रहता है कि आपको रूल्स और रेगुलेशंस के साथ पार्टिसिपेट करना पड़ता है। तो आपकी बॉडी और आपकी जो लाइफस्टाइल है उसमें ये चीज़ें ईजीली मतलब जो है इन्वॉल्व हो जाती हैं, जिनसे कि मतलब आप सीख जाते हो रूल्स और रेगुलेशंस में रहना, ठीक। उसमें क्या गलत है क्या सही है वो सब कुछ आपको देखना पड़ता है। पेशेंस, धैर्य आप में इम्प्रूव होता है। Games involve waiting and turn taking which can be very difficult for the children. Be, be sure to take your turn and include other children in turn taking when playing games. Point out the importance of positions involving patience such as a midfielder in the so- soccer or the outfielder in the baseball. ये सब जैसे इसमें पेशेंस लेवल जो है आपका वो इम्प्रूव होता है, ठीक है। उसमें क्योंकि रूल्स और रेगुलेशंस के साथ खेलना है, आप अपनी मर्जी से किसी तरह की कोई एक्टिविटी नहीं कर सकते, आपको वही करना पड़ता है जो आपकी पोजीशन आपको अलाउ करती है। ओके, तो इसलिए आपको रूल्स और रेगुलेशन, मान लीजिए आप जो है फुटबॉल खेल रहे हो तो मिडफील्डर में हैं तो आपको पता होता है कि आपका एरिया ये वाला है, आपने इतने एरिया में ही जाना है, बाकी का बाकी जो पोजीशन होल्डर्स हैं वो संभाल लेंगे। ओके, तो इसलिए ही आपके पेशेंस लेवल को भी इम्प्रूव करता है।
मैनर्स, मैनर्स आप में आते हैं sharing, taking turns, being a gracious winner और loser, and the other important social skills can be taught by the uh, practiced through the games and play. These skills are important for both for the developing friendship and the in, later in the life for working others. Manners मतलब शेयरिंग या फिर आपके पास, अ, किसी भी, चाहे आप जीत रहे हो हार रहे हो, उन सब चीज़ों को एक्सेप्टेंस, अ, जो थिंग होती है वो सबसे इम्पोर्टेंट होती है। तो एक्सेप्ट करने की क्षमता आती है आप में कि आपने जो भी आपने किया है या फिर आपके पास जो भी, या फिर आपने गेम को लूज़ किया है, जीता है या फिर हारा है, ठीक है, अ, विनर किया है या लूज़ किया है, जीता है या हारा है, जो भी है, कुछ भी मान लीजिए आपने किसी को कोई गलती की है, आपकी रीज़न से किसी ना किसी वजह से आप गेम हार गए हो आपकी एक गलती की वजह से, तो वो आपको एक्सेप्ट करना आता है। ओके, तो इसलिए आपको ये नहीं होता कि हाँ ये तो बस मेरे लिए ही बनी है चीज़, मुझे ही जीतना चाहिए था, ये नहीं होता। आप में मैनर्स आते हैं कि दूसरों के साथ किस तरह से बिहेव करना है, क्या चीज़ें हैं, आप में लर्निंग स्किल्स इम्प्रूव होती हैं। ओके, शेयरिंग की, अब में आप किसी के साथ रहते हो, उनके साथ किस तरह से एडजस्ट करना है, वो सब चीज़ें डेवलप होती हैं। ठीक है, जो आपके, अ, एक फ्रेंडशिप लेवल पे भी काम आती हैं और फ्यूचर में लाइफ टाइम के लिए भी काम आती हैं। Okay, teach children to shake opponents hands. वही कि आप चाहे जीतो चाहे हारो, अच्छा बिहेव करना आपकी कुछ सिखाया जाता है, क्योंकि ये रूल है, रेगुलेशन है, तो रूल और रेगुलेशन में रह के ही स्पोर्ट्स किए जाते हैं। आप चाहे जीत रहे हो चाहे हार रहे हो, आपने अपने अपोनेंट्स के साथ अच्छा बिहेव करना है, उनके साथ हैंड शेक करना है, उनको जो है कॉम्प्लीमेंट्स देने हैं, ये सब चीज़ें आपको सिखाई जाती है। तो ये एक अच्छे मैनर्स हैं। ओके, हाँ जी, नमस, academic games are a fun way to encourage the children to read, count, squeeze, uh, sequence, add or subtract. In the games and activity, there are a number of opportunities for the adults to increase practice of these skills. Have children read the rules aloud and lead the practice counting. Okay, when tossing the ball in the play, uh, play yard, count the number of the times in the throw back and forth or the during the soccer game, uh, soccer game. Have a child stand on the fourth line.
इसमें आपको एकेडमिक्स में भी हेल्प होती है, आपको पढ़ने गिनने इन सब चीज़ों में भी मदद मिलती है, बिकॉज़ आप वहाँ होते हो तो आपको ये पता चलता है कि यस ये रूल नंबर ये है वो है, आपका ये नंबर है, आप यहाँ सेंटर फॉरवर्ड खेल रहे हो, सेंटर बैकवर्ड खेल रहे हो, किस पोजीशन में खेल रहे हो, तो वो कौन सा नंबर होता है, ये सब चीज़ें। अगर आप स्पोर्ट्स कर रहे हो तो कौन से नंबर, कितने टाइम के लिए गेम खेलना है, कितने टाइम के लिए से, रे, मतलब रेस्ट होती है, ये सब चीज़ें। Okay, problem solving, building blocks, board games and sports are all involve a level of problem solving. Give children an opportunity to try things on their own first. Okay, मान लीजिए आप गेम खेल रहे हो, ओके, आप प्रॉब्लम सॉल्वर बनते हो, आप जो हैं अपनी प्रॉब्लम्स में ना ध्यान दे के आप ये सोचते हो कि हाँ आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व कैसे होगी। लाइक देखो आप स्पोर्ट्स कर रहे हो, ठीक है, आपने मैच मैच कर रहे हो, तो आपकी कोई टीम मान लीजिए बहुत मुश्किल की टीम के साथ आपका मैच हो गया जिसमें आपको नहीं समझ आ रही कि आपको किस तरह से जीतना है, तो उस कंडीशन में आप क्या करते हो, आपको स्किल बनानी पड़ती है, अपनी स्किल यूज़ करनी पड़ती है। Okay, improve your performance at there, right. Struggle करते हो वहाँ पे उस एरिया में उस जीत उस चीज़ को जीतने के लिए, तो एक तरह से आप अपनी प्रॉब्लम सॉल्वर बन जाते हो खुद के लिए भी, दूसरों के लिए भी, ठीक है। तो ये भी एक थिंग है जो आप लर्न करते हो स्पोर्ट्स से। Conflict resolutions, interpretation of the rules, calls and, uh, on a place and opportunities for taking, uh, turns can all results in conflict when children disagree during a game. Practice skills of managing conflict. Teach children to take a deep breath, explain their understand the situation, listen others, and then determine a way to resolve the conflict. When possible, try to prevent conflict by the helping children review the rules in advance, determine who calls the place, establish the others, establish the order. इसके बच्चों में कॉन्फ्लिक्ट, संघर्ष संकल्प हो जाते हैं, नियमों की को मानना, ठीक है, किसी भी तरह का दूसरों की बातें सुनना, उनके लिए उसको हल करना प्रॉब्लम्स को, ठीक है, ये सब चीज़ें आप आप में जो है मदद करती हैं स्पोर्ट्स। ओके, कल हम जो है practice of the skills and the rules of different game के बारे में पढ़ेंगे। ये टॉपिक थोड़ा लेंथ ही जाएगा क्योंकि हर गेम में अलग-अलग रूल्स होते हैं, तो तभी मैंने आज आपको बेसिक पढ़ाया है, सिक्स रूल्स जो आप हर गेम में सीखते हो। सो नमस्ते, खुश रहिए।